हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम किसी चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, बहुत सारी खबरों की बारिश है यहाँ पे स्टार्ट होती हुई देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, ठीक है। अभी पिछले वीडियो में ही जिस प्रकार की खबरों को हम लोगों ने देखा था उसी पैटर्न में काफ़ी खबरें आती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो बेसिकली अगर देखा गया, जैसे कि आपको मैंने पिछले वीडियो में ही बताया कि अभी सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट कौन सा रहने वाला है, आने वाला, जो कि एक फिक्स इवेंट रहता है, यस बजट। बट ये वाला बजट कैसे रहेगा, इंटरिम बजट, ठीक है, क्योंकि इलेक्शन का टाइम है, उसके बाद वापस फुल फ्लेजेड बजट हम लोग को यूनियन बजट देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। बट इस बजट में भी सरकार काफ़ी बड़े धमाके करने का प्लान यहाँ पे कर रही है। देखिए, एक बात तो मैं आप लोगों को एकदम साफ साफ यहाँ पे कहना चाहूँगा, कौन सी बात, कि जो भी खबरें हम लोग को सुनने को देखने को मिल रही है इंटरिम बजट से रिलेटेड, ठीक है, ये सारी रिपोर्ट के जरिए, एकदम कॉमन सेंस वाली बात है ना, क्योंकि जो बजट रहेगा वो तो रहेगा फर्स्ट फेब को, ठीक है, दूध का दूध पानी का पानी तो भाई उस दिन ही पता चलेगा। हाँ, बट उससे पहले देखिए प्रिपरेशन तो कब से स्टार्ट रहती है, छः सात महीने से पहले से ही स्टार्ट यहाँ पे हो जाती है। तो आप सभी लोगों को पता है गवर्नमेंट ऑफिशियल्स रहते हैं, बहुत सारे लोगों को पत-, पहले से ही पता भी होता है कि क्या क्या वो प्लान करने वाले हैं करके। तो कुछ कुछ इनसाइडर खबरें यहाँ पे बाहर भी आ जाती है कि भाई इसके रिलेटेड वो प्लान करें, उससे रिलेटेड प्लान करें। बट येस, ये सारी खबरें क्या होती है रिपोर्ट के जरिए। हाँ, इसके बीच में कुछ लोग अफवाह भी फैला देते हैं कि भाई इस सेक्टर के लिए भी सरकार इतना करोड़ों का पैकेज दे सकता है करके, ठीक है। तो इसलिए सावधानी से कोई भी डिसीजन यहाँ पे लेना होता है, ये भी पॉइंट आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। सो इस वीडियो में भी हम लोग बात करने वाले हैं। इसके बाद जैसे मैंने कहा कि बजट से रिलेटेड जो भी खबरें रहेगी वो रिपोर्ट के जरिए ही रहेगी, ठीक है, क्योंकि एक फेब को ही पता चलेगा, एक दिन का काम रहेगा कि कितना सच और कितना झूठ निकला है करके, ठीक है। कुछ सरप्राइजिंग मोमेंट भी रहते हैं। अभी पिछला लास्ट टाइम का जो बजट था उसमें सबसे बड़ा सरप्राइजिंग मोमेंट कौन सा था, नेगेटिव वाला, हाँ वो इंश्योरेंस सेगमेंट वाला, ठीक है। अ, अगर हम लोग यहाँ पे न्यू टैक्स रेजिम अगर हम लोग वैसा भी यहाँ पे कहे तो, ठीक है, बहुत बड़ा तगड़ा झटका भी उनको लगा था। तो ऐसे बहुत सारे प्लस माइनस वाले सरप्राइजिंग पॉइंट भी देखने को मिल जाते हैं। एनीवेज, अभी इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले रिपोर्ट के जरिए कमाल की खबर सामने यहाँ पे आ रही है। और कौन से सेक्टर से रिलेटेड है दोस्तों, अगेन तो रेलवे सेक्टर से रिलेटेड हम लोग को कमाल की खबर यहाँ पे आ सकती है, आ सकती है। तो इससे रिलेटेड बातचीत हो रही है। अभी वो कौन सी खबर है तो उसी को हम लोग यहाँ पे कवर करना यहाँ पे पसंद करेंगे। देखिए रेल बजट की बात करें, अभी जो बजट यहाँ पे था 2024 के हिसाब से था, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर 24 बोला जाता है, जिसमें अभी हम लोग चल रहे करके, वो खत्म कब होगा, 31 मार्च 2024 को खत्म हो जाएगा। सो ये जो यूनियन बजट था उसके लिए कितना था कैपिटल एक्सपेंडिचर, कैपेक्स किया था रेलवे के लिए, लगभग लगभग ढाई लाख करोड़, ढाई लाख करोड़। एंड हम यहाँ पे कह सकते हैं कि 2013-14 के हिसाब से ये अप्रॉक्सीमेटली 9 टाइम्स था, 9 टाइम्स इतना बड़ा बजट हम लोग को देखने को मिला था। इसीलिए तो ये रेलवे स्टॉक्स इतना पागलों की तरह भाग रहे थे। बजट मतलब क्या, आपके खाते में उतना, मतलब सरकार कहती है कि रेलवे कंपनीज के लिए, मतलब रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए हम कितना खर्चा करेंगे। अगर यही अमाउंट कल जाके, ऐसे रफली बोलना चाहूँगा, 3 लाख करोड़ बोल दिया, 5 लाख करोड़ बोल दिया, तो भाई रेलवे स्टॉक्स तो भाई नाचना शुरू कर देंगे, क्योंकि अल्टीमेटली कॉन्ट्रैक्ट तो उन्हीं के पक्ष में चला जाएगा ना।
तो इसीलिए यहाँ पे देखा गया दोस्तों, तो आने वाले समय में भी जो अभी रेलवे बजट रहेगा काफ़ी बड़ा इंक्रीमेंट सरकार की ओर से एक्सपेक्ट किया यहाँ पे जा रहा है। इसको मैं रिपीट करते रहूँगा कि कौन सी चीज़, हाँ, कि ऑफिशियल खबर तो नहीं है बट अनऑफिशियली भी मार्केट में क्या-क्या चीज़ें बोली जा रही है, सो वो व्हाट नेक्स्ट में मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। जैसे कि तो दोस्तों रेल की पटरी, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना। अगर कोई किसी जगह पे, मान लीजिए ऐसे कितनी सारी जगह है भारत देश में जहाँ पे अभी तक रेलवे पहुँचा ही नहीं है, तो वहाँ पे अगर आपको अपने रेलवे को पहुँचाना है भाई, सबसे पहला काम तो रहेगा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना। रोड भी रहना चाहिए, सीमेंट से रिलेटेड बेस रहना चाहिए, उसके ऊपर आप पटरी लगाओगे एंड फिर उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को मिलेगी, सिग्नलिंग होगी, इलेक्ट्रिफिकेशन होगा, फिर वहाँ पे रेलवे भागना स्टार्ट यहाँ पे करेगी। सो इसीलिए दोस्तों सबसे बड़ा जो मेजर फोकस अभी यहाँ पे किया जा रहा है, जो कि रिपोर्ट के जरिए खबर आ रही है कि Indian railway to invest seven trillion to upgrade track infrastructure in upcoming ten years. Very important, इस एक पैराग्राफ में इतनी सारी चीज़ें बोली हुई है जिसको हम लोगों को यहाँ पे तोड़ तोड़ कर पढ़ना पड़ेगा। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है भाई कि 10 साल की बात करें, इसको नोट कर लो भाई साहब। मतलब जो भी व्यक्ति किसी भी रेलवे स्टॉक्स में जाने का विचार कर रहा है भाई, उसको 10 दिन में पैसा चाहिए। अरे भाई प्रोजेक्ट कितने बड़े हैं देखिए, 10-10 साल की बात हो रही है, ठीक है। तो ये पहले दिमाग में आप लोगों की चीज़ें यहाँ पे जानी आनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो 7 ट्रिलियन की बात हो रही है। अभी 7 ट्रिलियन इन्वेस्ट करेंगे, कैपेक्स करेंगे, भाई ये कोई एक झटके में नहीं होगा, एक चेक फाड़ कर नहीं देंगे, फेजेस में होता है। अच्छा अभी पचास हज़ार, फिर बीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, एक करोड़, मतलब करोड़ों में यहाँ पे मैं बात करूँ, पचास हज़ार करोड़, ऐसे ऐसे करके होता है। और तीसरा इंपॉर्टेंट चीज़ कि सिर्फ और सिर्फ दोस्तों ये ट्रैक इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, आने वाले नेक्स्ट दस साल के लिए ट्रैक बिछाने के लिए ही सेवन ट्रिलियन तक का खर्चा सरकार यहाँ पे करने वाली है, ठीक है। इसका अर्थ ये नहीं आता है कि सिर्फ ट्रैक ही आ गए, इसमें सारी चीज़ें आती है। कौन सी वाली, इसमें मैंने बीच में एक एग्जाम्पल भी दिया था कि मान लीजिए ए टू बी आपको मतलब एक जगह है, ए से बी जाना है और बीच में नदी है, ठीक है, तो कैसे जाएंगे? हाँ तो आपको ब्रिज बांधना पड़ेगा, तो वो भी उसी में ही आ जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर में आ जाता है। उसके ऊपर फिर क्या करेंगे, ट्रैक बिछाएंगे एंड फिर गाड़ी आराम से आगे जाएगी। तो इन सभी चीज़ों के लिए आने वाले नेक्स्ट टेन ईयर्स के लिए सेवन ट्रिलियन तक का यहाँ पे खर्चा सरकार कर सकती है, ऐसी खबरें यहाँ पे देखने को मिल रही है। एंड अगर हम लोग बात करें तो ये कितना रहेगा पता है, पचास हज़ार किलोमीटर। यस, ये जो नए ट्रैक यहाँ पे बिछाने का जो फोकस सरकार ने यहाँ पे रखा हुआ है ओवर द नेक्स्ट डिकेड, दस साल की बात हो रही है, पचास हज़ार किलोमीटर है दोस्तों, ठीक है। एंड उसी के साथ साथ और भी चीज़ रहेगी कि फास्ट ट्रेन आएगी, ठीक है, सिग्नलिंग यहाँ पे होगा करके नेटवर्क स्ट्रॉन्ग करेंगे, वो तो चलता रहेगा। बट पचास हज़ार किलोमीटर का हम लोग को इतना सब कुछ यहाँ पे चीज़ें सेटअप होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। डन अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो सालाना पाँच से साढ़े पाँच हज़ार किलोमीटर के नए ट्रैक बिछाए जाते हैं, अभी तक का पास्ट हिस्ट्री निकाला तो। सो आने वाले समय में भी नेक्स्ट ईयर का बजट, मतलब जो अभी इंटरिम बजट होगा उसमें भी यही एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि पचास हज़ार करोड़ सबसे पहले तो अलोकेट किया जाएगा। जो हम लोगों ने देखा ना सेवन ट्रिलियन का, तो सेवन ट्रिलियन एक झटके में नहीं देंगे, पचास हज़ार करोड़ पहले यहाँ पे दिया जाएगा कि भाई चलो लो पचास हज़ार करोड़ रेलवे वालों को और पाँच से साढ़े पाँच हज़ार किलोमीटर के ट्रैक बिछा, उसमें डबलिंग आ गया, ट्रिपलिंग आ गया। डबलिंग ट्रिपलिंग क्या होता है? हाँ, कि नए नए ट्रैक्स यहाँ पे एक ट्रैक हो गया, फिर एक और एक ट्रैक आ गया, फिर जितना अलग अलग ट्रैक होगा ना दोस्तों उतना ही आपका जो ट्रांसपोर्टेशन है आप यहाँ पे कह सकते हैं रेलवे ट्रैकिंग मतलब ट्रेन फटाफट आती जाती यहाँ पे रहेगी। सिंगल ट्रैकिंग रहेगा तो कितना ज़्यादा वो सिग्नल देना पड़ता है, फिर उसके बाद जो ट्रेन यहाँ से आ रही है उसको अलग करना पड़ता है, फिर यहाँ से उसको रास्ता देना पड़ता है तो काफ़ी टाइम चला जाता है। सो डबलिंग ट्रिपलिंग यहाँ पे किया जाएगा, सब कुछ इसी में प्रावधान है। और ये इतना बड़ा अमाउंट रहेगा दोस्तों जो कि हम कह सकते हैं कि लगभग फिफ्टी परसेंट जो दो हज़ार चौबीस का बजट है ना, उसके हिसाब से एस्टिमेट किया जा रहा है कि बत्तीस हज़ार करोड़ के आसपास नए लाइन के लिए दिए जाएंगे। ठीक है, लास्ट टाइम अगर देखा गया उससे कितना है, पचास परसेंट ज़्यादा। सो काफ़ी बड़ा अमाउंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी ये होगा नहीं होगा भाई वो तो एक फेब को ही पता चलेगा, बट ये खबरें देखने को मिले। देखिए एक बात तो पक्की है कि अमाउंट ऊपर नीचे हो सकता है कि चलो थर्टी नहीं भाई ट्वेंटी, ट्वेंटी नहीं तो ट्वेंटी फाइव, कुछ भी नहीं होगा ऐसा तो नहीं हो सकता, मिलेगा तो डेफिनेटली। अभी ये इतना बूस्ट पकड़ा है भाई, वो कंसिस्टेंसी मेंटेन भी करनी आनी चाहिए। अगर आप हाथ खड़े कर दोगे तो भाई रेलवे कंपनियां तो दनादन टूटने लग जाएगी। तो सरकार कुछ ना कुछ तो देगा, सिर्फ अभी ये अमाउंट का खेल चल रहा है भाई, कितने का देगा, पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार। तो ये बातें हम लोग को होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो देखा गया दोस्तों तो फोकस कहाँ पे रहेगा, रेलवे स्टॉक्स की ओर। ठीक है, अभी रेलवे स्टॉक्स में भी देखा गया तो सबसे ज़्यादा फोकस किसके ऊपर होगा, RVNL क्यों, क्योंकि ये जो ट्रैक बेसिस की बात यहाँ पे हो रही है इंफ्रास्ट्रक्चर, रेल इंफ्रास्ट्रक्चर में, तो RVNL तो इसमें हम लोग को ज़बरदस्त लीडर देखने को मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हो नए लाइन बिछाने का ही काम इनके ऊपर हम लोग को देखने को मिलता है। बहुत अच्छा बात है, वो तो कहेगा भाई जितना हो सके भाई बड़ा बड़ा टेंडर निकालो, हम तो रेडी है ही, तो RVNL को फ़ायदा होगा करके। देखिए प्रॉब्लम क्या होता है, लोगों को चाहिए कल, ठीक है, आज सर पे तेल लगा दिया, कल के दिन के ऊपर बाल यहाँ पे आना स्टार्ट होने चाहिए। तो ये जो विचार रहते हैं ना इस प्रकार की क्विक विचार, ठीक है, आज मैं जाके डम्बल्स उठाऊंगा जिम में, कल के दिन ही यहाँ पे सिक्स पैक्स ऐप्स यहाँ पे बंद देने चाहिए, भाई ऐसा कुछ नहीं होता है, टाइम लगता है हर चीज़ों के लिए, ठीक है। ऐसा जो क्विक सोचने वाले होते हैं ना, वो यहाँ पे शुरुआत में ऐसे शेयर्स ले लेते और यहाँ पे फ्रस्ट्रेट होकर चले जाते हैं, और जो टिक जाते हैं वो इन रैली का एंजॉय करते, ऐसे 800-800 परसेंट के रिटर्न्स उनको यहाँ पे मिल जाते हैं। सो आप डिसाइड करो कि करना क्या है करके, ठीक है। तो RVNL की बात करें तो ये सबसे ज़्यादा फोकस में रहेगा। Then IRCON इंटरनेशनल रहेगा बिकॉज ये भी इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड काम करता है, ठीक है। ये सभी एक ही थाली के चट्टे बट्टे आप ऐसा यहाँ पे बोल सकते हो, सबको मतलब फ़ायदा होगा तो एक साथ ही होगा, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि एक कंपनी अकेले ही चलेगी करके, सबको साथ में चलना पड़ेगा क्योंकि इंफ्रा से रिलेटेड काम करते हैं। देन देखा गया तो IRFC फाइनेंस वाली तो कंपनी है ही, इसको भी तो यहाँ पे फाइनेंस इनको प्रोवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। नो टैक्सेशन, नो एनपीए का झंझट, सरकार बेस्ड गारंटी, तो सब कुछ चिंता मुक्त यहाँ पे ये चीज़ देखने को मिल जाती है। RAILTEL की भी बाद में यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी ही नेटवर्क बिछाने के लिए, तो उसके रिलेटेड भी फ़ायदा इनको यहाँ पे होगा ही होगा। इसीलिए तो ये सारे स्टॉक का आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखिए, आपको ऊपर ही देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड आखिर में आएगा फ़ायदा लेने के लिए IRCTC, ठीक है। इसको तो बेचारे को बहुत रुकना पड़ेगा, ठीक है। इसको भी फ़ायदा होगा बट इसको बार बार फ़ायदा होगा, बट इसके लिए काफ़ी रुकना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सबसे पहले हम लोग को समझ में यहाँ पे आना चाहिए। देन दोस्तों चलो बात करेंगे थोड़े अदर स्टॉक के बारे में। देखिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मेरा काम सिर्फ आप लोगों को यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देना है, या फिर आप चाहो तो कह सकते हो कि इसको स्टडी करने के लिए मैं चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे बताते रहता हूँ। खरीदना है, बेचना है, होल्ड करना है, एवरेज करना है, वो आपकी मर्जी। अभी यूजुअली हम लोग इन चार पांच स्टॉक्स को ही देखते हैं, बट इसके अलावा भी कुछ स्टॉक्स है क्या रेलवे के? अरे बहुत सारे स्टॉक्स है, कौन कौन से आप चाहो तो इनको भी स्टडी कर लेना। तो देखा गया दोस्तों तो ओरिएंटल रेल इंफ्रास्ट्रक्चर, इस कंपनी को भी आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो। एकदम micro cap nano cap type की कंपनी है, ठीक है। अगर इनका ऑर्डर इधर उधर हुआ ना तो ये स्टॉक भी आराम से पचास साठ परसेंट उड़ सकते हैं, इतने खतरनाक स्टॉक देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो आप देख सकते हैं ओरिएंटल रेल इंफ्रास्ट्रक्चर, नाम से ही थोड़ा बहुत एक अंदाजा आ जाता है, बट नाम के ऊपर हम लोग जाते नहीं है, वरना सोलर इंडस्ट्री ऐसा लगता है कि सोलर बनाने वाली कंपनी होगी, है तो एक्सप्लोजिव वाली कंपनी। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं अल्टीमेटली हम कह सकते हैं ऑल टाइप्स ऑफ जो हम लोग को रेलवे से रिलेटेड काम करते हुए चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाती है, वो यहाँ पे सारी चीज़ें इन्वॉल्व यहाँ पे होते हुए देखने को मिल जाती है। मतलब इनका बिजनेस हम लोग को रेल से रिलेटेड देखने को मिल रहा है। हज़ार करोड़ के आसपास की छोटी कंपनी देखने को मिल जाती है। देन कॉनकॉर को भी आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो, ठीक है। सरकार का फोकस इसके ऊपर भी है एंड मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे कंट्रोल में ही ये कंपनी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। देन अगर आप चाहो तो कॉनकॉर्ड कंट्रोल सिस्टम लिमिटेड, इस कंपनी को भी ज़रूर रडार के ऊपर रख सकते हो। ये तो एक नैनो कैप कंपनी देखने को मिल जाती है, ठीक है। बहुत सारे लोगों को नैनो कैप सुनते ही बहुत अच्छा लगता है कि ऐसा मतलब फिक्स गारंटी लगती है कि ये रॉकेट ही बनेगा करके, अरे भाई गिरेगा ना तो बर्बाद भी हो जाती है कंपनियाँ, ठीक है। बट अगर आप पढ़ना चाहते हो तो इन कंपनीज को भी क्या कर सकते हो, ज़रूर पढ़ने की कोशिश कर सकते हो। ये सारे रेलवे से रिलेटेड हम लोग को काम करते हुए देखने को मिल जाती है। ये देखिए, जिसकी आप बात करें 2011 में स्टार्ट हुआ था एंड हम लोग को यहाँ पे रेलवे, इंडियन रेलवे एंड उसी से रिलेटेड अदर कॉन्ट्रैक्टर्स में भी ये कंपनी काम करते हुए देखने को मिल जाती है। इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोडक्ट्स में भी इस कंपनी का अच्छा खासा बिजनेस चलता है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो टेक्समैको रेल, ये तो काफ़ी पॉपुलर स्टॉक है, आप चाहो तो इसको भी स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। देन टीटागढ़ वैगन की भी अगर हम लोग बात करें, जिसका नाम अभी रेल सिस्टम यहाँ पे हो चुका है, ये सारे स्टॉक अगर आप देखोगे तो एकदम ऐसे टॉप लेवल पे ऐसे ही नहीं चल रहे हैं, इसके पीछे का रीज़न यही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो कुल मिला के कंक्लूजन में ये क्या समझ में आ रहा है कि यस, अभी का जो बजट रहेगा, ठीक है, जिसको हम लोग इंटरिम बजट कहेंगे, ठीक है, उसमें रेलवे के ऊपर भी सरकार काफ़ी बड़ी पैसों की बारिश यहाँ पे कर सकती है। मार्केट का उम्मीद बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है, ठीक है। अभी सरकार करेगा नहीं करेगा, अगर करेगा तो कितना करेगा, उम्मीद से ज़्यादा करेगा कम करेगा, वो देखने वाली बात होगी, ठीक है। बट फिलहाल ये खबरें हम लोग को देखने को मिली एंड बजट से पहले ऐसे बहुत सारे खबरें आएगी। पिछले वीडियो में डिफेंस की बात की, इसमें रेलवे की बात की, देख लेते हैं कल परसों और कौन कौन से सेक्टर से रिलेटेड उम्मीद की किरण हम लोग को देखने को मिलेगी, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे जरूर कहूँगा। सो आशा करता हूँ ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।